नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं C-Dome के बारे में, जो कि israel का Naval's Defence System है। इससे पहले आपने irondome का नाम सुना होगा। C-Dome भी बिल्कुल irondome की ही तरह है, लेकिन irondome जो है वो टेरेस्ट्रियल डिफेंस सिस्टम है और जो C-Dome है वो Naval's Defence System है। तो इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं सबको हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। Politics, economy, GK, geography, science, environment and ecology की तमाम वीडियोस को देखने के लिए एक बार हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, C-Dome जो है ये नेवल वर्जन है israel के iron dome missile defence system का। अब देखो, iron dome missile defence system, इसको मैंने काफ़ी अच्छे से इस वीडियो में कवर किया है, आपको ये वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए। मैंने irondome की हिस्ट्री बताई है, इसकी सिग्निफिकेंस बताई है और सबसे इम्पोर्टेंट मैंने आपको एनिमेशन के माध्यम से बताया है कि किस प्रकार से iron dome missile defence system काम करता है, इसकी वर्किंग क्या है। तो इस वीडियो को आपको ज़रूर देखना चाहिए, आपको काफ़ी चीज़ें सीखने को मिलेंगी। जैसे iron dome missile defence system है, उसी प्रकार से C-Dome missile defence system भी है, सेम तरीके से काम करता है। बस irondome जो है वो टेरेस्ट्रियल है और C-Dome जो है वो नेवल वर्जन है israel के iron dome missile defence system का। अब अभी हाल ही में C-Dome खबरों में क्यों है? क्योंकि इसको फर्स्ट टाइम, आज से पहले इसको कभी यूज़ ही नहीं किया गया, फर्स्ट टाइम इसे यूज़ किया गया क्योंकि israel की जो एयर स्पेस है, इलात एक जगह है उसके पास, वहाँ पे होस्टाइल एयरक्राफ्ट, होस्टाइल एयरक्राफ्ट का मतलब हुआ कुछ दुश्मनों के एयरक्राफ्ट वहाँ पे एंटर हो रहे हैं, तो उनको टैकल करने के लिए उनके रिस्पॉन्स में C-Dome को सबसे पहले फर्स्ट टाइम israel के द्वारा यूज़ किया गया है, इससे पहले कभी भी यूज़ नहीं किया गया। तो यहाँ पे इसलिए C-Dome काफ़ी खबरों में है, क्योंकि खबरों में है तो एग्जामिनेशन के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब irondome की तरह ही C-Dome काम करता है। irondome भी कुछ टाइम पहले खबरों में था क्योंकि गाज़ा से, आप सब जानते हैं अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो israel और palestine के बीच में युद्ध चला है। तो सबसे पहले इसकी शुरुआत तब हुई जब गाज़ा से 5000 रॉकेट्स दागे गए थे israel की तरफ और उसमें से 70 टू 80% जो थे उनको इंटरसेप्ट किया गया था irondome के द्वारा। तो इसको भी मैंने एक अलग से कवर किया है। israel और palestine के ऊपर मैंने काफ़ी वीडियोस बनाई हैं। 5000 जब गाज़ा से रॉकेट्स israel की तरफ दागे गए उसको मैंने एक अलग वीडियो में कवर किया है। irondome मैंने आपको बताया कि अलग वीडियो में कवर किया है। इसके साथ साथ israel कैसे बना, israel की हिस्ट्री क्या है, उसको भी मैंने अलग से कवर किया है। अब जो जियोनिस्ट हैं वो israel के साथ साथ एक ग्रेटर israel की बात करते हैं, तो ग्रेटर israel क्या है इसको भी मैंने एक अलग वीडियो में कवर किया है। palestine क्या है, palestine देश के नाम के ऊपर बना, धर्म के नाम पे बना या ज्योग्राफी के नाम पे बना, उसको भी मैंने अलग से कवर किया है कि palestine कैसे बना, पैलेस्टीनियन कौन है। तो काफ़ी चीज़ें मैंने इसमें कवर करी हैं जो करंट अफेयर में थी और आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट हैं, ज़रूर देखिएगा। इन सारी वीडियोज़ का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो गाज़ा से जब israel की तरफ 5000 रॉकेट्स दागे गए तो उनमें से 70 टू 80% को इंटरसेप्ट किसने किया, irondome ने। अब जो C-Dome है वो भी irondome की तरह काम करता है। C-Dome भी रेडार के माध्यम से जो भी एनिमी का मिसाइल आता है, इनकमिंग थ्रेट होता है, उसे सबसे पहले डिटेक्ट करता है, फिर वो मिसाइल दागता है और अपनी मिसाइल के माध्यम से वो जो इनकमिंग थ्रेट होता है, माने दुश्मन की जो मिसाइल होती है, उसको डिस्ट्रॉय करता है। अब ये काम कैसे करता है, इसको मैंने एनिमेशन के माध्यम से अच्छे से iron dome वाली वीडियो में समझाया है, इसलिए उसको ज़रूर देखिएगा, आपको सारी चीज़ें विस्तार से समझ में आ जाएंगी। अब iron dome जो है वो तो टेरेस्ट्रियल यूज़ होता है, लेकिन जो C-Dome है उसको शिप में माउंट किया जाता है और उसको शिप का जो रडार होता है उसी के साथ ही इंटीग्रेट किया जाता है। रडार के साथ इंटीग्रेट क्यों किया जाता है? ताकि जो इनकमिंग जो आपके पास मिसाइल है, जो दुश्मन की मिसाइल है, उसको डिटेक्ट किया जा सके। और ये फुल सर्कुलर प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है मैरीटाइम और कोस्टल थ्रेट से। कोई भी अगर मैरीटाइम या कोस्टल थ्रेट आ रहा है तो 360 डिग्री एंगल पे पूरी की पूरी प्रोटेक्शन C-Dome प्रोवाइड करता है। अब देखिए, इस सिस्टम को सबसे पहले सार सिक्स क्लास कॉर्वेट्स इसके ऊपर टेस्ट किया गया था। सार सिक्स क्लास कॉर्वेट जो है ये जर्मन मेड एक वॉरशिप है, जर्मनी में बनाई गई एक वॉरशिप है जिसको israel की नेवी यूज़ करती है और इसे नवंबर 2022 में ऑपरेशनल डिक्लेयर कर दिया गया था। C-Dome जो है यहाँ पे तामिर इंटरसेप्टर्स का यूज़ होता है, मॉड्यूलर वर्टिकल लॉन्च यूनिट्स का यूज़ होता है, command and control C two components का भी यूज़ होता है, ताकि जो भी सी में थ्रेट आ रहा है उसको डिटेक्ट किया जा सके, उसको ट्रैक किया जा सके और इवेंचुअली उसको डिस्ट्रॉय किया जा सके। तो ये है C-Dome। मुख्यतः इसकी जो वर्किंग है वो iron dome के ही तरह है। फ़र्क क्या है, iron dome टेरेस्ट्रियल है और C-Dome जो है वो नेवल है। तो यहाँ पे ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है। एग्जैक्ट वर्किंग कैसी है वो iron dome वाली वीडियो में मैंने अच्छे से एनिमेशन के माध्यम से बताई है, उसको ज़रूर देखिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और बाकी भी जिन वीडियोस के बारे में मैंने आपको बताया सारी वीडियोस के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो ज़रूर देखिएगा, आपके एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये वीडियो आपको कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। Politics, economy, GK, geography, science, environment and ecology की तमाम वीडियोस के लिए हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, हमारी प्लेलिस्ट और CurrentAffairs की बाकी वीडियोस को देख के आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है, इसलिए समय निकाल के हमारे चैनल को जरूर चेक करिएगा। GK CurrentAffairs और GK Tricks के ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि किसी भी वीडियो की नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।